तो बच्चों आज हम देख रहे हैं हमारी कक्षा ग्यारहवीं का दसवां अध्याय, जिसमें हम देखेंगे भाग छह अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय। हम अर्धसूत्री विभाजन प्रथम प्रॉपर तरीके से कर चुके हैं, हमने देख लिया एक अंतराल अवस्था को भी। अब रेस्ट करने के बाद में हमारी एक और अब जो कक्षाएं हैं वो स्टार्ट हो जाएंगी और हमारी छुट्टी हो जाएंगी। इसी तरीके से क्या होगा, अब जब हमने अर्धसूत्री सेकंड स्टार्ट कर दिया, अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय जब स्टार्ट करेंगे तो ये जब चार कोशिकाओं में विभाजित हो जाएगा तो उसके बाद में क्या होगा, हमारी कोशिका पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगी और फिर हमारे क्वेश्चन आंसर आ जाएंगे। तो हुआ ना अपना क्लास जो अपना मतलब स्कूल में जो एक शेड्यूल होता है, स्कूल में हम सुबह आते हैं, फिर चार पीरियड्स या तीन पीरियड्स लेते हैं, अटेंड करते हैं, फिर ब्रेक आ जाता है, फिर चार कक्षाएं और ले लेते हैं, फिर छुट्टी हो जाती है। वैसे ही यहाँ पर भी है कि हमने विभाजन कर लिया, अब अंतराल अवस्था आ गई, अब अर्ध अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय आ जाएगा और उसके बाद में सेल डिवीजन या हम कहें कोशिका विभाजन हमारा पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक, अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय। अब देखो जो जो फेजेस है अपन पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, जो सारी फेजेस है, प्रोफेज फर्स्ट, प्रोफेज सेकंड जो आ रहा है, है ना, ये सब क्या है, बेसिकली एक जैसे ही है। यदि आपने समसूत्री विभाजन बहुत अच्छे से किया है तो आपको लगेगा कि अरे हाँ ये तो वही है, ये तो बिल्कुल वैसा का वैसा है, इसमें तो कोई चेंजेस नहीं है, ये तो हमें इजीली आ गया। क्यों? क्योंकि आपने पहले ही सूत्री विभाजन बहुत अच्छे से पढ़ा, आपने अर्धसूत्री विभाजन प्रथम बहुत अच्छे से पढ़ा, तो द्वितीय क्या है, बहुत इजी सा टास्क है, फटाफट हो जाएगा। सो फटाफट फोकस करो कि क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं और क्या-क्या समानताएं हैं। पूर्वावस्था सेकंड, अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय गुणसूत्र के पूर्ण लंबा होने के पहले, ठीक है। अब क्या हो रहा है, जो गुणसूत्र है उसके पूर्ण लंबा होने के पहले और कोशिका द्रव्य विभाजन के तत्काल बाद प्रारंभ होता है। वापस बता रही हूं, अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय गुणसूत्र के पूर्ण लंबा होने के पहले, यानी कि ये क्रोमोसोम है और ये जब तक पूर्ण लंबा हो जाता है उससे पहले, उससे पहले एवं कोशिका द्रव्य विभाजन से साइटोकाइनेसिस होने के बाद, साइटोकाइनेसिस हुआ उसके जस्ट बाद में प्रारंभ होता है कौन, अर्धसूत्री विभाजन सेकंड। अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट के विपरीत अर्धसूत्री विभाजन सेकंड सामान्य सूत्री विभाजन के समान होता है। आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि भाई जो समसूत्री विभाजन की अवस्थाएं हैं, प्रोफेस मतलब प्रोफेज है, मेटाफेज है, एनाफेज है, टीलोफेज है, जैसे ही पूर्वावस्था है, मध्यावस्था है, पश्चावस्था है, अंत्यावस्था है, बिल्कुल सेम टू सेम कैसी है हमारी समसूत्री विभाजन के समान है, तो आपको कोई परेशानी नहीं आने वाली। पूर्वावस्था सेकंड के अंत तक केंद्रक आवरण अदृश्य हो जाता है। हमने समसूत्री विभाजन की पूर्वावस्था में भी यही पढ़ा था कि जो केंद्रक झिल्ली है वो कैसी हो जाती है, लुप्त हो जाती है।
गुणसूत्र पुनः संहनित हो जाते हैं, हाँ या ना, कि भाई केंद्रक आवरण जो है अदृश्य हो गया, यानी कि जो झिल्ली है, मेम्ब्रेन है, वो खत्म हो गई, नष्ट हो गई, लुप्त हो गई या अदृश्य हो गई। फिर हमने कहा जो गुणसूत्र है वो कैसे होंगे, संहनित होंगे, यानी कि कंडेंस्ड हो जाएंगे, वापस से कंडेंस्ड हो जाएंगे। अपन ने प्रोफेज में यही पढ़ा था, यही बात यहाँ पर भी पढ़ रहे हैं। मध्यावस्था सेकंड, इस अवस्था में गुणसूत्र मध्यांश पर पंक्तिबद्ध हो जाते हैं। ये देखो, आप देखो यहाँ पर डायग्राम देखो, सारे गुणसूत्र कैसे हो गए, एकदम एक लीनियर अरेंजमेंट में हो गए ना, एक ही लाइन में आपको देखने को मिल रहे हैं। यानी कि कैसे हो गए, पंक्तिबद्ध, एक इक्वेटर पे एक सीधी लाइन पर ये प्रेजेंट हो जाते हैं। विपरीत ध्रुवों की तर्क तंतु की सूक्ष्म नलिकाएं व इनकी संतति अर्ध गुणसूत्र काइनेटोकोर से चिपक जाती है। और कैसे होती है, ये देखो, यहाँ काइनेटोकोर है, यहाँ काइनेटोकोर है, यहाँ काइ-, यहाँ काइनेटोकोर है, यहाँ काइनेटोकोर है, ये आराम से चिपक गई है और एक इक्वेटर पे आके अरेंज हो गई है। क्लियर बात। अब पश्चावस्था देखो, इस अवस्था में गुणसूत्र बिंदु अलग हो जाते हैं। अब देखो गुणसूत्र बिंदु अलग-अलग हो गए, जो इस तरीके से पहले अपन ने देखा इस तरीके से कनेक्ट थे, है ना, इस तरीके से कनेक्ट थे पहले, पहले कब, इस वाली अवस्था में इसी तरीके से कनेक्ट है। अब आप देखो डायग्राम, अब क्या हुआ, कुछ तो इधर चले गए, येलो कलर से बनाती हूँ, ठीक है, कुछ तो इधर चले गए, है ना, और कुछ कहाँ चले गए, इधर चले गए, ठीक है, आया समझ में। यानी कि जो गुणसूत्र बिंदु है वो भी अलग हो गए। इनसे जुड़े संतति अर्धगुणसूत्र काइनेटोकोर से जुड़ी हुई सूक्ष्म नलिकाओं के छोटा होने से कोशिका विपरीत ध्रुवों की ओर चले जाते हैं। ये जो स्पिंडल फाइबर आप देख रहे हो, रुको एक बार कलर चेंज करने दो। स्पिंडल फाइबर क्या हो गए, देखो पहले जो ये तर्क तंतु है, ये तर्क तंतु है, ये कितने लंबे हैं, लेकिन जैसे ये इससे कनेक्ट हुए ये छोटे होते जा रहे हैं। जैसे ये इतना बड़ा था पहले, अभी छोटा हो गया, पीछे की तरफ धंस रहा है, यानी कि ये जो है ये इस, इस ध्रुव के बिल्कुल बगल में आ गया। क्यों? क्योंकि जो तर्क तंतु है वो छोटा होता जा रहा है, तो ये ध्रुव के बिल्कुल सब, अ, अ, मतलब ध्रुव के बिल्कुल पास में चला जाएगा। यही बात यहाँ पर बोल रहे हैं अपन। नेक्स्ट देखो, अंत्यावस्था सेकंड, ये अवस्था अर्धसूत्री विभाजन की अंतिम अवस्था है। ये क्या है, अर्धसूत्री विभाजन की अंतिम अवस्था है। हमें पता है टीलोफेज प्रोफेज से जस्ट अपोजिट है, केंद्रक झिल्ली आ जाएगी, जो वो है, अ, क्रोमोसोम है वो असंगठित होने लगेंगे। गुणसूत्रों के दो समूह पुनः केंद्रक आवरण द्वारा घिर जाते हैं। आ गया, देखो कलर चेंज करना पड़ेगा।
अलग अलग आवरण से घिर जाएंगे ऐसे, ये अलग अलग आवरण से घिर जाएगा, ये अलग अलग आवरण से घिर जाएगा, ये अलग अलग आवरण से घिर जाएगा, ठीक है। फिर कोशिका द्रव्य विभाजन के उपरांत चार अगुणित, अगुणित यानी कि ये भी एन होगी, है ना, ये भी एन होगी, यानी कि एन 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 एन, चार, एक दो तीन चार, चार अगुणित कोशिकाओं में ये विभाजित हो जाते हैं। कब? एंड ऑफ टीलोफेज, टीलोफेज के अंत में ये सब चार अगुणित कोशिकाओं में विभाजित हो जाते हैं। कोशिकाओं का कोशिका चतुष्टय बन जाता है, चतुष्टय बन गया, वन टू थ्री फोर, चार चतुष्टय, ठीक है। अर्धसूत्री विभाजन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा जिसके द्वारा लैंगिक जनन करने वाले जीवों की प्रत्येक जाति में विशिष्ट गुणसूत्रों की संख्या पीढ़ी दर पीढ़ी संरक्षित रहती है। नीट में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, किस विभाजन के द्वारा लैंगिक जनन करने वाले जीवों में संतति जो है वो पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंच जाती है, तो आपका उत्तर आना चाहिए अर्धसूत्री विभाजन। क्लियर बात? आगे आइए। यद्यपि विरोधाभासी प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप गुणसूत्रों की संख्या कैसी रह जाती है? आधी रह जाती है, है ना? कैसी रह जाती है गुणसूत्रों की संख्या? अब देखो यहाँ पर अपन ने क्या किया, ये देख रहे हो आप। अब आगे जाकर के फर्दर अंत्यावस्था प्रथम में, है ना, अंत्यावस्था प्रथम तक हमने देखा, फिर <coughs> सॉरी अंत्यावस्था प्रथम में अपन ने देखा, और फिर ये क्या चल रहा है, अंत्य मतलब पूर्वावस्था अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय चल रहा है, पूर्वावस्था सेकंड, मध्यावस्था सेकंड, अंत्यावस्था सेकंड और पश्चावस्था सेकंड। तो इसके फलस्वरूप क्या हुआ कि पहले हमारे पास दो कोशिकाएं आई थी, फिर फर्दर हमारे पास क्या हुआ, अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय हुआ, और एक दो तीन और चार, चार कोशिकाएं हमें मिल गई आराम से। इसके द्वारा जीवधारियों की जनसंख्या में एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक अनुवांशिक विभिन्नताएं भी बढ़ेगी, नेचुरल सी बात है, बिल्कुल बढ़ेगी। विकास प्रक्रिया के लिए विभिन्नताएं अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस तरीके से आज हमारा कोशिका विभाजन और कोशिका चक्र वाला जो अध्याय था, यानी कि दसवां अध्याय है, पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। अकॉर्डिंग टू मी कोई भी दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए। यदि कोई भी दिक्कत आ रही है किसी डायग्राम में, कोई चीज़ को ना समझने में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आप जानकारी ले सकते हैं। मैं जल्दी मिलूंगी इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर के साथ में। जब तक धन्यवाद।